Manisha food kitchen में आप सबका स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। आपने चाप की सब्ज़ी तो अलग अलग तरीके से खाई होगी, पर एक बार इस तरीके से भी बनाकर खाएँ, बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही आसान तरीके से बनाई है मैंने। एक बार आप भी ज़रूर बनाएँ। इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए तीन बड़ी प्याज है, छः सात हरी मिर्चें, छः सात कलियाँ लहसुन की और एक टुकड़ा अदरक का और थोड़ा सा धनिया। इन सबको ग्राइंडर जार में डाल देंगे। हरी मिर्च प्याज को भी डाल दें, साथ में डाल देंगे हम हरा धनिया और डाल देंगे हमारी जितनी प्याजें हैं उनको भी डाल देंगे। अब इन, अब थोड़ा सा पानी डालकर इन सबको पीस लेंगे हम। एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट तैयार है हमारा। यहाँ पर मैंने लिए हैं चाप, यहाँ पे मैंने दो पैकेट लिए हैं, 800 ग्राम है ये चाप। इनको हम थोड़ा थोड़ा कट लगा लेंगे, दो तीन कट लगा लें। ये फ्रोजन चाप है। सारी चापों पे दो दो तीन तीन कट लगा लेंगे हम। अब हम बर्तन में डालेंगे हम जो हमने प्याज का मसाला तैयार किया था पीस के। उसके बाद डाल देंगे दही आधा कटोरी। दही को फेंट लेंगे और लिए हमने आधा कटोरी यहाँ पे क्रीम। उसके बाद डालेंगे एक नींबू का रस और डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। इसके बाद डालेंगे दो चम्मच देसी घी, आप चाहें तो बटर भी डाल सकते हैं। और डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें प्याज के मसाले के साथ, अच्छे से मिला लें। हम ये एक मैरिनेशन तैयार कर रहे हैं जो हमें चापों पे लगाना है। सारी चापें इसमें डाल देंगे मसाले में। सारी चापें डाल दें। अब इन चापों पे अच्छे से मसाला लगा लेंगे, अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे इन चापों को हम। अच्छे से सारी चापों पे लगा लेंगे मसाला। मसाले में अच्छे से डुबो दें इनको। सारा मसाला अच्छे से लग चुका है हमारी सारी चापों पर। अब एक बड़े पतीले में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। तेल को गरम कर लेंगे।
तेल गर्म हो, होने के बाद अब एक एक चाप को हम अच्छे से थोड़ा सा हिला लेंगे, जिससे कि फालतू मसाला है जो नीचे नीचे हट जाए इसका। अब उसको एक एक करके गर्म तेल में डाल देंगे। यहाँ पे मैंने मीडियम हीट रखी है, ज़्यादा तेज़ ना रखें, नहीं तो इनका जो हमने मैरिनेशन का जो मसाला लगाया है वो सारा जल जाएगा। अब एक एक करके इनको पलट लेंगे एक साइड हम तलने के बाद। ऐसे इनको अलट पलटते रहेंगे। जब एक साइड सिक जाएगी तो दूसरी साइड भी इनको फिर दोबारा से पलट देंगे, जिससे कि मसाला जले नहीं, अच्छे से हमारी ये तल जाएँ चापें। इन पे हमें अच्छा सा कलर लाना है, गोल्डन ब्राउन सा। हमारी सारी चापें अच्छे से तल चुकी हैं, अच्छा सा कलर आ चुका है। अब इन चापों को एक एक करके निकाल लें। अब सब चापों को अलग निकाल लेंगे, एक अलग बर्तन में निकाल लें। ऐसी हम सारी चापें तल लेंगे। हमने सारी चापें तल ली हैं। अब जो इसमें तेल बचा है उसी में हम ये सारा मैरिनेश मैरिनेशन का जो मसाला है उनको डाल देंगे। सारे मसाले को इसमें डाल दें। अब इस तेल में इस मसाले को अच्छे से पकाएंगे हम, अच्छे से भूनेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लें तेल के साथ, अच्छे से भून लें। मैं इसको लगातार चला रही हूँ जिससे कि हमारी जो दही डाली है वो फट ना जाए। इसको थोड़ी देर चला लें। आप देख रहे हैं मसाला थोड़ा सा पक चुका है। अब इसे पकने के लिए रख देंगे जब तक कि मसाला हमारा अच्छी तरह पक ना जाए और मसाला तेल ना छोड़ दे। जब तक हमारा मसाला पक रहा है तो हम इन चापों पे से इनकी डंडियाँ निकाल लेंगे। अभी थोड़ी थोड़ी गर्म है हमारी, आराम से निकाल लें। इनको दो तीन टुकड़ों में काट लेंगे, सारी चापें काट लेंगे। आप देख रहे हैं सारा थोड़ा थोड़ा मसाले ने तेल छोड़ दिया है, इसको थोड़ा सा और पका लेंगे जब तक कि मसाला अच्छी तरह तेल ना छोड़ दे। इसकी यही पहचान है कि हमारा मसाला अच्छी तरह पक चुका है। आप देख रहे हैं इस मसाले ने तेल छोड़ दिया अच्छी तरह, मसाला पक चुका है। अब इसमें डाल देंगे कटी हुई सारी चापें, उनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें चापों को इसमें डालकर को और पकाना नहीं है, बस एक दो मिनट के लिए और पकाएंगे जिससे कि सारा मसाला इन चापों में अच्छे से अंदर तक चला जाए। एक दो मिनट और पकाएंगे बस। चापें हमारी बन चुकी हैं, बहुत टेस्टी बनी है और बहुत खुशबू आ रही है।
बनकर तैयार है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी ऊपर से क्रीम डाल देंगे डेकोरेट करने के लिए एक बड़ा चम्मच। और हमारी चाप की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।